अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने करना है वो है चाइनीज़ Remainder Theorem। नाम से तो ये बड़ा चाइनीज़ टाइप लगता है, मुझे भी लगा था कि ये बड़ा चाइनीज़ टाइप होगा, लेकिन ये है इजी सा, ठीक है। सबसे पहले हम इसकी स्टेटमेंट को देख लेते हैं। स्टेटमेंट क्या कहती है कि आपके पास कुछ पॉजिटिव इंटीजर्स हैं एन वन से लेकर एन आर तक, सच दैट कि उनका जो gcd है आपस में कहते हैं वो क्या है, वन है, यानी कि इनमें से कहते हैं एन वन एन टू जो है, यानी कि पेयर्स की फॉर्म में जो gcd है वो क्या है, वन है। इसमें से कोई भी जो है ना वो एक दूसरे का मल्टीपल नहीं है, इनमें किसी का भी कहते हैं, अ, अ, कोई भी किसी का कॉमन डिवाइज़र नहीं है, ठीक है। अच्छा, फिर जो है कहते हैं आगे कंडीशन भी लगाई है, N I N J one कब है इनका gcd, जब I is not equals to J है, ठीक है ना। अगर आई इज इक्वल्स टू मतलब कि आई है, यानी कि एन वन का एन वन के साथ gcd is not equals to one, that is N one, ठीक है ना। gcd of N one is equals to, क्या, क्या कह रही हूँ मैं, एन वन और एन वन का जो gcd है वो क्या होगा, वो कहते हैं वन की बजाय एन वन ही होगा, क्योंकि इन दोनों में कॉमन जो है वो एन वन भी है, ठीक है। अच्छा जी, तो अगर कहते हैं ये आई और जे इक्वल ना हो तब ये कंडीशन, अ, अप्लाई कर रहे हैं ये लोग। अच्छा, फिर जो आगे क्या कह रहे हैं, अभी तो ये सिर्फ हम कंडीशंस लगा रहे हैं, उसके बाद जो है वो एक सिस्टम ऑफ लीनियर कॉन्ग्रुएंस को इंट्रोड्यूस करा रहा है। वो क्या कह रहा है कि एक्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, A one mod N one, X is congruent to A two mod N two, up to so on. आपके पास इसमें कहाँ तक कहते हैं ये सिस्टम में कहते हैं कितनी कहते हैं कॉन्ग्रुएंसेज है, आर कॉन्ग्रुएंसेज है, ये लीनियर कॉन्ग्रुएंस आर है, X is congruent to A R mod N R. अच्छा, यहाँ पे जो है ये ए वन ए टू ये क्या चीज़ है, ये जो है असल में ये, ये है, ठीक है, कि, अ, कहते हैं एन को जो है, अ, जिस तरह की अगर मैं पहला ए वन निकालूं तो एन वन को आप एक्स पे डिवाइड करें तो आपके पास जो है जो रिमाइंडर आता है दैट इज़ ए वन। इसको जो है कहते हैं कि एक्स का कॉन्ग्रुएंट जो है ये remainder of with respect to mod N one, ठीक है। अच्छा, फिर जो है आगे चलते हैं, मजीद देखते हैं कि स्टेटमेंट में प्रूफ क्या करना है, क्योंकि अभी तक हमने प्रूफ करने की कोई बात नहीं की। तो कहते हैं हमने जो है सिस्टम ऑफ लीनियर कॉन्ग्रुएंस का कहते हैं प्रूफ करने कि इसके कोई साइमल्टेनियस सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है जो कि यूनिक है, ठीक है ना। और कहते हैं विद मॉड्यूलो, ठीक है ना, मॉड्यूलो, मॉड्यूलो क्या होगा, इन कहते हैं, अ, इन सारे इंटीजर्स जो पॉजिटिव इंटीजर्स एन वन से लेकर एन आर तक उन सब का मल्टीप्लिकेशन में जो आंसर होगा वो कहते हैं उस मोड पे जो है ना आपके पास जो ये इसका जो सोल्यूशन है वो एग्जिस्ट करना चाहिए और यूनिक एग्जिस्ट करना चाहिए। चलो जी, अब इसके प्रूफ की तरफ चलते हैं। चलो जी, प्रूफ की तरफ आते हैं। प्रूफ में जो है सबसे पहले हम डिफाइन कर लेते हैं कि वो जो मॉड जो कहते हैं हमने जिसके लिहाज से हमने सॉल्यूशन निकालना है, यानी कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ एन वन से लेकर एन आर तक, उसको हमने सपोज कर लिया कि वो स्मॉल एन के इक्वल है, ठीक है ना। अच्छा, अब जो है कहते हैं मजीद एक और चीज़ भी हम डिफाइन कर लेते हैं कि कैपिटल एन के अगर जो है हम इस कहते हैं ये जो मल्टीप्लिकेशन के बाद जो आंसर स्मॉल एन आता है इसको अगर हम डिवाइड करें, ठीक है ना, एन वन से डिवाइड करते हैं तो भी कुछ आंसर आता है, एन टू से डिवाइड करते हैं तो भी कुछ आंसर आता है, अप टू सो ऑन हम इसको आर तक जब डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो है वो क्या कहते हैं कितने आंसर्स आएंगे, आर टाइम्स जो है ना हमारे पास आंसर्स आएंगे, तो उनको हमने कैपिटल एन के से रिप्रेजेंट कर दिया। और जो है कहते हैं अगर इसका कहते हैं अगर मैं एग्जांपल से समझाऊं तो कहते हैं जैसे N one N two up to so on N R, इसको अगर मैं जो हूँ एन वन से मल्टी डिवाइड करती हूँ तो मेरे पास क्या आता है, एन वन आता है। इसको अगर मैं एन टू से डिवाइड करती हूँ तो इधर एन टू आएगा, ठीक है ना। अच्छा, फिर जो मज़ीद इधर से ये कहते हैं, कहते हैं जैसे एक और चीज़ भी समझाने का मकसद है वो ये है कि एन वन को देखिए कैंसिल हो जाएगा, आपके पास जो है ये एन वन जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, N two up to so on N R, ठीक है। तो अब जो है ये N one capital N one और स्मॉल एन वन के दरमियान क्या कहते हैं कुछ कॉमन है, ठीक है। कैपिटल एन वन में तो स्मॉल एन वन है ही नहीं, ठीक है ना। तो अगर ये स्मॉल एन वन है ही नहीं तो कहते हैं कैपिटल एन वन और स्मॉल एन वन में कुछ भी कॉमन नहीं है सिवाय वन के, ठीक है। तो इधर जो है हम यही लिख देते हैं कि क्लियरली जो है आपके पास एन के कैपिटल एन के और स्मॉल एन के का कहते हैं जो जी सी डी होगा वो क्या होगा, वन होगा, ठीक है। जबकि के जो है वो आपके पास किसके इक्वल है, वन टू से लेकर आर तक, ठीक है ना। अब जो है इधर जो है हम एक लीनियर कॉन्ग्रुएंस को डिफाइन करते हैं, ठीक है ना। उससे भी पहले हम लोग कहते हैं वो लीनियर कॉन्ग्रुएंस में किस तरह से डिफाइन करती हूँ वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये देखें इसी से ही मैं लेती हूँ, देखें एन के कहते हैं इसका मैं लीनियर कॉम्बिनेशन बनाती हूँ, N K X minus N K small N K Y is equals to one, ठीक है ना। मैं अब कहते हैं ऐसे करती हूँ, वन को इस साइड पे ले आती हूँ, एन स्मॉल एन के वाई को दूसरी तरफ ले जाती हूँ, N K X minus one is equals to small N K Y, ठीक है ना। अब जो है क्या है कि एन स्मॉल एन के जो है वो इसको कहते हैं अगर इधर divisibility की डेफिनेशन लगाई जाए तो क्या होगा, divisibility की डेफिनेशन क्या थी कि बी डिवाइड्स ए कर रहा है, ठीक है ना, तो वो क्या हो जाएगा, वो A is equals to B C हो जाएगा ना। तो यहाँ पर भी ये हो जाएगा कि एन के जो है वो डिवाइड्स कर रहा है आ, किसको, कैपिटल एन के माइनस वन को, ठीक है ना। अगर इस तरह की बात है तो हम जो है अब इसको कहते हैं लीनियर कॉन्ग्रुएंस के कहते हैं उसमें लिख सकते हैं कि एन के एक्स जो है वो क्या है, कॉन्ग्रेंट है किसके, वन के, ठीक है ना, कॉन्ग्रेंट है वन के और कहते हैं with respect to mod N K, ठीक है। तो ये जो है इसको अब हम इस वाली बात ये जो हमने इस तरह निकाली है उसको मैं इधर लिख देती हूँ। अच्छा जी, तो मैंने लिख दिया कि then the linear congruence जो है वो आपके पास किसके कहते हैं इक्वल है कि N K X is congruent to one mod N K small N K, ठीक है ना। और ये सॉल्वेबल है, ये लीनियर कॉन्ग्रुएंस सॉल्वेबल है, कहते हैं किस कहते हैं क्या चीज़ यूज़ करके हमने कॉन्सेप्ट यूज़ किया है लीनियर कॉन्ग्रुएंस का, ठीक है ना। और इस लीनियर कॉन्ग्रुएंस का एक यूनिक सॉल्यूशन भी एग्जिस्ट करेगा जो कि एक्स के मॉड्यूल एन के के कहते हैं इक्वल होगा। बट ये जो है ये जैसे हमने कहते हैं अभी सपोज कर रहे हैं, सपोजिशन अभी हम शुरू में कह रहे हैं, ठीक है ना। अब आगे हम चलते हैं, अब हम कुछ क्लेम करते हैं कि ये जो है असल में रिजल्ट होगा, ठीक है ना।
अच्छा जी, अब जो है हम क्या करते हैं, हम क्लेम करते हैं कि आपके पास एक एक्स बार है जो कि किसके इक्वल है, summation of I is equals to one to R A I N I capital N I X I, ठीक है ना, इनके समीशन के इक्वल है, ठीक है। ये जो है ये अभी हम सिर्फ क्लेम कर रहे हैं, हमें पता नहीं है कि ये जो है ये कहते सही भी है कि नहीं है, ठीक है ना, वी जस्ट क्लेम इट, ठीक है। और हम इसके बाद लिख देते हैं कि is the desired simultaneous solution of the given system, we have to prove this, कहते हैं जो हमने कहते हैं खुद से क्लेम किया है, अब हमने इसको प्रूव करना है, ठीक है। इस बात को आपने याद रखना है, ये कहते हैं हम आगे जाके हम इस स्टार इक्वेशन को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। इसको मैंने स्टार का नेम दे दिया, इसका हवाला मैं आगे दूंगी, ठीक है, इसको आपने याद रखना है। सिंस आपके पास जो है, अब कहते हैं मैं इधर लिख देती हूँ एन, कहते हैं अब जो हम आगे इससे चलते हैं वो क्या है कि अब हम सिंस आपके पास जो था एन के किसके इक्वल था, N divided by small N के, ठीक है ना, और एन क्या था, एन वन एन टू इनका प्रोडक्ट था, ठीक है ना, और इसमें जो है N K minus one, N K, N K plus one, ठीक है ना, और कहाँ तक, एन आर तक, डिवाइडेड बाय एन के। अब जब आप कहते करेंगे सॉल्व तो एन के एन के से कैंसिल हो जाएगा, आपके पास क्या बच जाएगा, आपके पास एन वन से लेकर कहते हैं एन आर तक कहते हैं आपके पास एलिमेंट्स आ जाएंगे, बट इसमें एन के नहीं होगा, ठीक है ना। तो क्या मैं इस कैपिटल एन के को इस तरह लिख सकती हूँ कि इस capital N K is equals to product, ये प्रोडक्ट का साइन है, product of I is equals to one to R, ठीक है ना, आई कहाँ से कहाँ तक है, वन से लेकर आर तक, बट I जो है उसमें कहते हैं वो कहते हैं के के इक्वल नहीं होगा, क्योंकि इसमें जो है वन से लेकर आर तक सारे कहते हैं एलिमेंट्स हैं, बट सिर्फ एक के एलिमेंट नहीं है। तो इधर एक और कंडीशन भी लगा देती हूँ, I is not equal to K, ठीक है ना। अच्छा, और जो है फिर मैं क्या कह देती हूँ कि product of this N I, ठीक है ना, ये मैंने अभी आपको बताया कि मैंने किस तरह लिखा है, ठीक है। अच्छा जी, तो अब जो है कहते हैं for I is not equals to K, ठीक है ना, अगर आई के के इक्वल नहीं है तो एन आई जो है इसमें से कोई भी आप उठा लें, एन वन उठा लें वो भी एन के को डिवाइड करेगा, एन टू उठा लें वो भी एन के को डिवाइड करेगा, अब टू सोन एन आर उठा लें वो भी एन के को डिवाइड करेगा, बट इधर सिर्फ अगर एन के को हम लें कि स्मॉल एन के जो है वो एन के को कैपिटल एन के को डिवाइड करेगा नहीं, क्योंकि एन के इसके कहते प्रोडक्ट में है ही नहीं, ठीक है ना। तो हम इधर लिखते हैं for I is not equals to K, N I जो है वो क्या करेगा, कैपिटल एन के को डिवाइड्स करेगा। अच्छा जी, इधर जो है फिर हम एक और कहते हैं इधर से अब इसी कहते हैं कंडीशन को लेकर हम एक और कहते हैं कॉन्ग्रुएंस इक्वेशन बनाएंगे, और वो क्या है कि ये देखिए एन आई जो है वो क्या कर रहा है, एन के को डिवाइड्स कर रहा है, तो मैं इस तरह लिख सकती हूँ N I divides N K minus zero, ठीक है। तो अब जो है क्या करती हूँ, इसको जो है अगर मैं कॉन्ग्रुएंस इक्वेशन में कन्वर्ट करना चाहूँ तो वो क्या होगी, वो कुछ इस तरह से होगी कि एन के जो है कैपिटल एन के इंटू एक्स, ठीक है ना, और कैप, अ, सिर्फ अभी तो पहले सिर्फ, अ, बाद में हम मल्टीप्लाई करेंगे, is congruent to zero mod, किस मॉड के लिहाज से, N I, small N I के लिहाज से, ठीक है ना। तो ये ले मॉड स्मॉल एन आई, ठीक है। अच्छा अब जो है क्या करें, इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते हैं, कहते हैं ए के और एक्स के से, ठीक है ना। तो इस कहते हैं जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, हम राइट साइड को लेफ्ट साइड को दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, तो हम मल्टीप्लाई करते हैं ए के एक्स के से, ठीक है ना, ए के कैपिटल एन के एक्स के, और इस साइड ज़ीरो को जब हम उनसे मल्टीप्लाई करेंगे तब भी ज़ीरो आएगा, और मॉड को हम मल्टीप्लाई नहीं करते, ठीक है ना। अच्छा जी, आगे जो हम लेट कर लेते हैं, let I is equals to one, ठीक है ना। तो हमारे पास आ, कहते हैं आई जो है वन ले लेते हैं और के को जो है ना हम चेंज करते रहते हैं। अब चूंकि हमने कंडीशन क्या लगाई है, I is not equals to K, तो हमने क्या करना है, फिक्स कर लेना है इनमें से कोई एक। अब जो आई को फिक्स्ड कर लेते हैं कि आई फिक्स्ड है और के को जो है हम चेंज कर लेते हैं। अगर आई जो है वन है तो फिर वन के अलावा जितने भी कहते हैं वो है नंबर्स वो कहते हैं के में होंगे, two three up to so on R, ठीक है। Then अब जो है अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इधर पुट करते हैं, ठीक है। सो के की क्या वैल्यू होगी सबसे पहली, two A two capital N two X two is congruent to zero mod, और आई की क्या वैल्यू है N one, A three capital N three X three is congruent to zero mod N one, ठीक है ना, क्योंकि आई की वैल्यू फिक्स्ड है। अब टू सो ऑन, जाहिर सी बात है ये चलता जाएगा कहाँ तक, जब तक कहते के की वैल्यू are तक नहीं आ जाती, यानी कि A R capital N R, ठीक है, X R is congruent to zero mod N one, ठीक है। तो अब जो है कहते हैं हमने आ, अच्छा जी, तो अब जो है कहते हैं हमने सारी कांग्रेस रिलेशंस हमने लिख दी है। अब जो है कहते हैं हमारे पास क्या है कि इसमें से जो कहते हैं एक्स के जो है वो क्या है हमारे पास सॉल्यूशन ऑफ लीनियर कांग्रेस है कि हमने शुरू में कहा है, हमने जब सपोज पोजीशंस कर रहे थे प्रूफ में जब शुरू में, तब हमने कहा था कि एक्स के जो है वो respect to mod N K जो है वो क्या है सॉल्यूशन है। तो फिर जो है हमने उस वक्त एक कहते हैं इक्वेशन भी बनाई थी, और वो इक्वेशन क्या थी कि N K X is congruent to one mod N K, ठीक है ना, ये हमने इक्वेशन बनाई थी। इसको हम जो है क्या नेम दे देते हैं, इसको हम वन का नेम दे देते हैं, ठीक है, आप इसको कहते हैं डबल स्टार का नेम दे दें, ठीक है, क्योंकि पहले हमने स्टार नेम दिया तो इसको हम डबल स्टार नेम दे देते हैं। अब आगे चलते हैं, अब जो है क्या करते हैं, इस इक्वेशन को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं किससे, कहते हैं ए के से, ठीक है ना, क्योंकि हम इसी तरह की इक्वेशन बनाएंगे। अब कहते हैं ये हम इस तरह की इक्वेशंस क्यों बना रहे हैं ये भी मैं आपको आगे जाके बताती हूँ कि क्यों बना रहे हैं। तो इसको जो हम ए के से मल्टीप्लाई करते हैं, सो it becomes कहते हैं डबल स्टार वाली जो इक्वेशन है, ठीक है ना, बिकम्स क्या हो जाएगी आपके पास ए के एन के, और इसमें जो है एक्स की जगह पे हम एक्स के लिखते थे, ठीक है ना, X K is congruent to one mod, sorry इधर भी जो है वन की जगह पर भी क्या आ जाएगा, हमने खुद से क्या मल्टीप्लाई किया, ए के मल्टीप्लाई किया, ठीक है ना, तो इधर भी जो है क्या आ जाएगा वन इंटू ए ए के क्या हो जाएगा A K into mod with respect to mod small N K, ठीक है ना, ये हो जाएगा। अब जो है हम क्या करते हैं, अब जो है ए के की वैल्यू हम पुट करते हैं, के जो था वो हमारे पास कहाँ से शुरू हो रहा था, अगर हम देखें तो वो कहते हैं one two three up to so on R तक, ठीक है ना। इधर हमने वो कंडीशन जो हमने कहते पहले लगाई थी कि आई को फिक्स कर दिया था और के को टू से शुरू किया था आर तक, यहाँ पे वो कंडीशन हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो हम के को वन से ही शुरू करते हैं, तो द अबव एक्सप्रेशन बिकम्स, ठीक है ना, अब इधर लिख देते हैं, मैं इधर आपको डायरेक्ट लिख कर बताती हूँ कि क्या होगा जी। तो मैं कहते हैं अगर के की वैल्यूज पुट कर देती हूँ वन से कहते हैं आर तक, तो कुछ इस तरह की क्वेश्चन बन जाती है, A one capital N one X one congruent to A one mod N one up to so on कहाँ तक, A R capital N R X R congruent to A R mod N R. अच्छा, अब मैं जो हूँ क्या इसको इस तरह से लिख सकती हूँ कि समीशन आई जो है वो कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, देखिए वन से लेकर आर तक, तो वन से लेकर आर तक, और मैं इधर लिख सकती हूँ ए I N आई, ठीक है ना, A I N I X I, ठीक है। और इधर मैं इस तरह से लिख सकती हूँ कि ए आई, ठीक है, तो मॉड, और इधर जो है ये कहते हैं वन टू are जो है ये one two up to one R, इसको मैं ऐसा लिख सकती हूँ मॉड एन आई, ठीक है। अच्छा, अब जो है कहते हैं हम मज़ीद आगे चलते हैं। अच्छा, शुरू में मैंने आपसे कहा था वो जो स्टार वाली इक्वेशन थी वो आपको याद रखनी है। वो क्या इक्वेशन थी कि ये वाली जो summation I is equals to one to R A I capital N I X I, ये जो था ये किसके इक्वल था, एक्स बार के इक्वल था। इधर हमने क्लेम किया था, तो हम इधर यही लिख देते हैं X bar is congruent to A I mod N I, ठीक है। अब इधर जो है हम लोग कहते हैं अगर आई की वैल्यूज़ लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं कि एक्स बार जो है वो किस किस के कॉन्ग्रेंट है, वो A one mod N I के भी कॉन्ग्रेंट है, ठीक है। वो एक्स बार जो है अप टू सो ऑन, वो कहते हैं आई की वैल्यूज़ चेंज करते रहें तो वो एक्स बार जो है is congruent to A R mod N R, इनके भी कॉन्ग्रेंट है। तो अगर जो है एक्स बार जो है वो हर कहते हैं ए वन के भी कॉन्ग्रेंट है, ए टू के भी कॉन्ग्रेंट है, ए थ्री के भी कॉन्ग्रेंट है respect to mod N one N two N three up to so on R. तो याद करें जो हमारा कहते वो स्टेटमेंट थी उसमें जो था इसी तरह का कुछ दिया हुआ था कि अगर एक्स जो है वो कॉन्ग्रेंट है this one और विद रिस्पेक्ट टू कहते अगर A one mod N one के कॉन्ग्रेंट है अप टू सो ऑन, वो कहते काफ़ी सारे सिस्टम ऑफ लीनियर कॉन्ग्रेंस दिया हुआ था, तो उसका जो है कहते सॉल्यूशन साइमल्टेनियस सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना। तो हम जो है इधर कह सकते हैं दिस शोज that, ठीक है, इधर हम ये कह सकते हैं कि ये जो है एक्स बार जो है जो कि कहते हैं किसके इक्वल है, I is equal to one to R small A I capital N I X I, ये जो है ये क्या है, एक साइमल्टेनियस सॉल्यूशन है किसका, सिस्टम ऑफ लीनियर कॉन्ग्रेंस का। अच्छा जी, अच्छा जी, तो क्या शो कर रहा था? ये शो कर रहा था कि ये जो एक्स बार है जो कि सबमिशन था किसका, I is equals to one to R A I capital N I X I, ये जो है कि इसका simultaneous solution of the system of linear congruence है, ठीक है ना। ये हमने बात क्यों कही, क्योंकि देखिए आपके पास जो था कहते गिवन जो स्टेटमेंट थी उसमें क्या था, एक्स जो था वो congruent to A one mod N I N one था, फिर जो था एक्स जो था वो कॉन्ग्रेंट था ए टू से with respect to mod N two था, टू सो ऑन एक्स जो था वो कॉन्ग्रेंट था ए आर से with respect to mod N R, ठीक है ना। अच्छा अब जो है, और इधर देखें अगर आप तो एक्स बार जो है वो कॉन्ग्रेंट है ए वन से with respect to mod N I N one, ठीक है ना। अप टू सो ऑन कहते हैं एक्स बार जो है वो कॉन्ग्रेंट है ए आर से with respect to mod N R. तो ये दोनों जो एक्स बार जो है वो ए वन से कॉन्ग्रेंट है और एक्स जो है वो भी ए वन से कॉन्ग्रेंट है, तो हम ये कह सकते हैं कि एक्स जो है वो क्या है, कॉन्ग्रेंट टू एक्स बार है, ठीक है ना, क्योंकि दोनों जो है सेम चीज़ से कॉन्ग्रेंट है, ए वन से दोनों कॉन्ग्रेंट है, तो हम ये कह सकते हैं कि एक्स जो है वो कॉन्ग्रेंट टू एक्स बार है with respect to mod N I, ठीक है ना, मॉड एन आई के लिहाज से। लेकिन अब जो है इधर हमारे पास कहते था कंडीशन, बट हमारे पास बट हमने शुरू में ही कहा था कि एन आई और एन जे का जो है वो क्या है, कहते हैं जी सी डी क्या है, वन है, ठीक है, हमने ये स्टेटमेंट में कही थी, ठीक है ना, for all I is not equals to J, ठीक है, ये हम बात स्टेटमेंट में कर चुके थे। तो हम जो है इधर जब मल्टीप्लाई करेंगे कहते तो वो उस वो मोड कहते एक्स जो है ये वाला सॉल्यूशन है x is congruent to X bar, तो वो उस मोड के लिहाज से भी कॉन्ग्रेंट होगा। तो हम यही बात करते हैं कि x is congruent to X bar, ठीक है ना, mod N one N two up to so on N R, या फिर इसको इस तरह लिख सकते हैं N one N two up to so on N R किसके इक्वल था, स्मॉल एन के, तो x is congruent to X bar mod small N, ठीक है, तो ये इसके इक्वल था। यहाँ तक हमने प्रूव कर दिया कि इसका साइमल्टेनियस सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है, बट ये यूनिक है कि नहीं उसका हम, अ, नेक्स्ट प्रूव करते हैं, ठीक है। अच्छा जी, अब यूनिकनेस की तरफ आते हैं, इसकी यूनिकनेस प्रूव करते हैं। एक तो हमारे पास सॉल्यूशन था कि x is congruent to A I mod N I, ठीक है ना, लेकिन हम इधर सपोज करते हैं कि हमारे पास एक और सॉल्यूशन वाई एग्जिस्ट करता है, ठीक है ना, जो कि कहते हैं एक और साइमल्टेनियस सॉल्यूशन है given system of linear congruence का, और अगर ये बात है तो फिर जो है कहते हैं इसकी कॉन्ग्रुएंस जो है वो भी प्रूफ होगी कि Y is congruent to A I mod N I, ये भी सेटिस्फाइड होगी, ठीक है ना। लेकिन हमें पता था कि एक्स जो है वो क्या है, कॉन्ग्रुएंट है ए आई के, ठीक है ना, with respect to mod N I, जबकि हम ऊपर कह रहे हैं कि वाई जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ए आई के, और नीचे हम कह रहे हैं कि हमें गिवन है कि एक्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट है ए आई के, दोनों के दोनों जो है वो किसके कॉन्ग्रुएंट है, ए आई के, तो ये जो है कहते हैं एक ही पॉसिबिलिटी है कि एक्स जो है वो क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा वाई के with respect to mod N I, ठीक है ना। और ये कंडीशन कब होगी, इफ एंड ओनली इफ जब एक्स जो है वो क्या होगा, वाई के, या फिर कहते हैं हम जो है ये लिख सकते हैं कि if and only if एक्स जो है वो वाई के इक्वल होगा या कॉन्ग्रेंट होगा। हेंस जो है हमारा सॉल्यूशन ऑफ द सिस्टम जो है वो क्या होगा, यूनिक होगा, ठीक है ना। ये था हमारा चाइनीज Remainder Theorem। इसका हम कहते हैं एग्जाम्पल्स भी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तो आपको जो है ये, अ, थ्योरम जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा।